Legislative Drafting प्रशिक्षण समारोह में आज इस प्रशिक्षण के उद्घाटन समारोह में हमारे बीच में जिनकी प्रेरणा से और जिनके प्रयासों से ये प्रशिक्षण आज शुरुआत हुई, देश के गृह मंत्री माननीय अमित शाह जी, संसदीय कार्य मंत्री श्री प्रहलाद जोशी जी, संसदीय राज्य मंत्री Arjun Meghwal ji, secretary general Loksabha, home secretary Bhalla ji और केंद्र राज्य एडवोकेट, अलग-अलग सेक्टर के सभी लोग जो Legislative Drafting के लिए आज यहाँ प्रशिक्षण प्राप्त करने आए, मैं उन सबको शुभकामना देता हूँ, बधाई देता हूँ। लोकतंत्र के अंदर कानून बनाना, कानून बनाने के प्रक्रिया को समझना और कानून बनाने की प्रक्रियाओं के साथ-साथ उस कानून की स्पष्टता देना ये एक महत्वपूर्ण काम होता है। और इसीलिए हमारी जो संस्था है PRIDE, जो लगातार प्रशिक्षण का कार्यक्रम आयोजित करती रहती है, जिसमें हमें गर्व है कि देश के अलावा विश्व के कई लोकतांत्रिक देश यहाँ पर प्रशिक्षण प्राप्त करने आते हैं और हमें गर्व है भारत के लोकतंत्र पर, यहाँ की लोकतांत्रिक परंपराएँ, परिपाटी, नियम और हमारे संविधान में के कारण, जिसके कारण यहाँ से प्रशिक्षण प्राप्त कर कर वो अपनी लोकतांत्रिक संस्थाओं को सशक्त करते हैं, मजबूत करते हैं। ICPS की स्थापना भी इसी विषय को लेकर 1965 में उस समय के राष्ट्रपति जी की अध्यक्षता के अंदर हुई थी। उसका काम भी देश के युवाओं को किस तरीके से हम संविधान, संवैधानिक प्रक्रियाएँ, संसदीय प्रक्रिया, उनके रिसर्च के बारे में जानकारी देते रहें, प्रशिक्षण करते रहें। तो ICPS भी इसके लिए लगातार काम कर रहा है। और आज हम जहां बैठे हैं, हमारी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि हम Legislative Drafting के प्रशिक्षण समारोह के अंदर जो लगातार पंद्रह दिन तक चलने वाला है, उसके अंदर जो कुछ भी हमें अनुभव प्राप्त हो, प्रशिक्षण प्राप्त हो, वे हमारे जीवन के अंदर हमें Legislative Drafting के लिए दक्ष करेंगे। और आज इसकी बहुत बड़ी आवश्यकता है, चाहे सरकारी विभागों के अंदर हो, क्योंकि जब कानून बनता है तो उसका ड्राफ्ट लाने का काम कार्यपालिका का होता है, उस विभाग का होता है, और उस विभाग के अंदर Legislative Drafting करने वाले अनुभवी दक्ष लोग होंगे तो वो ठीक से अपने Legislative ड्राफ्ट को लाएंगे। उसके बाद वो मंत्रिमंडल में जाता है और मंत्रिमंडल के बाद वो संसद के अंदर डिबेट और चर्चा होती है। इसलिए सबसे प्रारंभिक प्रक्रिया के अंदर उस विभाग के अंदर Legislative Drafting करने वाले लोगों का अनुभव, ज्ञान और स्पष्टता होगी, उतना ही बेहतर कानून बनेगा। और देश में कोई भी राज्य सरकार हो, केंद्र सरकार हो, कानून इसलिए बनाती है कि लोगों को संवैधानिक जिम्मेदारियां मिले, कानून का शासन हो, कानून में जहां अधिकार मिलता है वहां कानून के कारण लोगों को न्याय भी मिलता है और शासन प्रशासन में पारदर्शिता भी आती है। इसलिए लेजिस्लेटिव में कानून बनाना इतना ही आवश्यक, उससे भी एक बार रूल्स बनाने के समय भी जितनी कानून की स्पष्टता होगी उतनी रूल में स्पष्टता होगी। इसलिए कानून बनाने के साथ साथ आने वाले समय में एक दिशा गृह मंत्री जी ने दी है कि हम विभागों के अंदर रूल्स बनाने की प्रक्रिया का भी प्रशिक्षण शुरू करें, ताकि जब कोई कानून बन जाए तो उसके रूल्स बनते समय हम किन किन भावनाओं का ध्यान रखना चाहिए, कानून की क्या मंशा थी, उस मंशा के अनुसार रूल्स बने। और जितनी ड्राफ्टिंग की दक्षता होगी उतनी बेहतर तरीके का कानून होगा। और इसलिए आज इसकी शुरुआत हुई है। गृह मंत्री जी ने एक अच्छा सुझाव दिया, एक दिशा दी है। वह गुजरात के अंदर विधि मंत्री भी रहे, संसदीय मंत्री भी रहे। उनका एक लंबा अनुभव संसदीय जीवन का है। इसलिए आने वाले समय के अंदर संसद सभी राज्यों के अंदर इसी तरीके के Legislative Drafting के प्रशिक्षण कार्यक्रम भी आयोजित करेगी, ताकि जो कुछ भी यहाँ पंद्रह दिन के अंदर हमने जो प्रशिक्षण के अंदर जो अनुभव होगा और कुछ कमियाँ रहेगी तो फिर उसको ठीक करेंगे। एक नियमित प्रक्रिया होगी और आने वाले समय के अंदर केंद्र और केंद्र के सारे राज्य के उपकरण और जो लेजिस्लेटिव प्राइवेट बिल लाते हैं उनके सहयोगियों का भी प्रशिक्षण शुरू करेंगे। और कोशिश होगी कि समय समय पर माननीय सांसद भी, क्योंकि कानून की चर्चा करते समय अगर कानून का ठीक से अध्ययन करेंगे, अध्ययन करने के बाद उसकी चर्चा करेंगे तो उसका लाभ देश को मिलेगा। इसलिए हमारी कोशिश होगी कि हम जनप्रतिनिधि जो कानून बनाने का के लिए डिबेट करते हैं, चर्चा करते हैं, उनके लिए भी इसी तरीके का प्रशिक्षण आयोजित करें ताकि उनकी चर्चा, उनकी डिबेट कानून के नियमित हो, सारगर्भित हो और उसकी चर्चा का लाभ आने वाले समय के अंदर देश को मिले। क्योंकि उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद इस देश में कई कानून बने, उनकी चर्चा संवाद हुआ है। संविधान सभा की चर्चा की माननीय गृह मंत्री जी ने चर्चा की है। हमारी कोशिश होगी कि माननीय सांसदगण भी उन सब चीज चर्चा, डिबेट, कानून बनते समय जो कुछ हुआ उसका पढ़े, अनुभव करें और आने वाले समय के अंदर संसदों के अंदर कानून बनाते समय एक अच्छी चर्चा हो, एक अच्छा संवाद हो, अच्छी डिबेट हो और नीतियों कार्यक्रमों के अंदर आलोचना हो लेकिन सकारात्मक हो। उस कानून में अगर कोई कमी रहती है तो उसकी कमी का ध्यान भी डालें, लेकिन ऐसा एक उच्च स्तर का डिबेट और चर्चा का केंद्र संसद और राज्य के विधानमंडल बने, इसके लिए Legislative Drafting के साथ साथ कानून का अध्ययन करना, कानून की डिबेट करने वालों की प्रशिक्षण की भी आवश्यकता है। मैं पुनः माननीय गृह मंत्री जी का बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं।
धन्यवाद sir. Now I request Director General ICPS and Additional Secretary Lok Sabha Secretariat, Shri Prasanjit Singh ji, to deliver vote of thanks.
Namaskar. Honorable dignitaries on the stage, ladies and gentlemen, On behalf of Team ICPS and PRIDE, it is my privilege to propose awards of gratitude to all the dignitaries present here. We are indeed grateful to the Honorable Speaker of Lok Sabha for his gracious presence here today and for his special training program organized by ICPS and PRIDE in coordination with MHA on legislative drafting. Sir, I thank you for giving your valuable time and being present among us and enhancing our knowledge about the importance of the legislative drafting. I would like to share with the August gathering the, on the directions of the Honorable Speaker, the entire debate of the Constituent Assembly has been digitized and is available on the uh, website of the Parliament of India. And it is very, it is, and it has a very lot of viewership uh, since it has been made digitized. We are extremely thankful to the Honorable Minister, Ministry of Home Affairs and Ministry of Cooperation, Shri Amit Shah ji, for his initiative and guidance for getting this first of its kind program on legislative drafting curated and conceptualized for developing the skills of the officials of central and state government and officials of legislative body. It is very inspirational, sir, that you have started a new movement on the importance of the legislative drafting, which is evident from the overwhelming response we received for this program from the different stakeholders. We are very sure the journey which had started from the Mavalankar Auditorium will continue to develop the skills for the entire country and the um, stakeholders in the future also. I'm also take this opportunity to express my gratitude to Shri Utpal Kumar Singh ji, Secretary General Lok Sabha, for underlining the importance of this training program, also for providing continuous guidance and support. I would like to thank all the participants for the interest and participation in this program. I am sure that this course would enable you as a good draftsman and prepare you to be in a position to grasp the political, economic, and social conditions that will undoubtedly the basis for any good legislation. With these words, I once again extend my sincere thanks to all of you. Jai Hind.
Uh, thank you, everyone. Now I request the dignitaries and the participants to proceed for group photo.